आज हम एक्सप्लेन करेंगे शो टाइम पे लेगेसीज का सीजन 3 का एपिसोड नंबर 4। तो जल्दी से आप चैनल को कर दो सब्सक्राइब और वीडियो को कर दो लाइक। गाइस इस वीडियो पे 100 लाइक्स होंगे तो मैं नेक्स्ट पार्ट अपलोड करूंगा और इस एपिसोड में होने वाले हैं बहुत ही अमेजिंग मोमेंट्स। तो चलिए शुरू करते हैं इस एपिसोड को। हम पहले सीन में देखते हैं होप को जो बहुत ज्यादा खुश है क्योंकि उसके पास अब लैंडेंट है, और वहीं हम देखते हैं लैंड बहुत ज्यादा खुश है कि उनको एक साल हो चुका है एक रिलेशनशिप के अंदर और वो उसको सेलिब्रेट करने के लिए फुल डे डिसाइड कर चुका था और वहीं पर ब्रेकफास्ट बना के लाया था होप के लिए, और ये देख के होप बहुत ज्यादा खुश है। और वही हम देखते हैं जोजी को जो जा चुकी थी मिस्टिक फॉल्स के टिम्बर वुल्फ स्कूल के अंदर, जहां पर हम देखते हैं बात करने लगती है एक स्टूडेंट से जो कोई और नहीं उस कोप का बेटा ही है। और वहीं हम देखते हैं स्कूल के असाइनमेंट में उसकी हेल्प करता है, but at the same time बहुत ज्यादा गुस्सा था अलारिक पे कि वो स्कूल को ऐसे बीच में छोड़ के कैसे जा सकता है जैसे वो चला गया था। उसके बाद जो नया प्रिंसिपल आया वो एक नंबर का बेवकूफ है। और वहीं पर हम देखते हैं जोजी बोलती है कि तुम्हारी मोम को डेट कर रहे हैं मेरे डैड, तो थोड़ा ऑकवर्ड होगा, और ये कहने के बाद वहां से चला जाता है। और वहीं पर हम देखते हैं जोजी स्कूल में घूमने लग रही थी और उसी स्कूल के अंदर हम देखते हैं नेक्रोमैंसर को जिसने एक ओमेगा का सिंबल बनाया हुआ था और वहां पर वो कोई ब्लैक मैजिक करने का ट्राई करता है, बट तभी प्रिंसिपल आके उसको रोकता है और वो ये सब करने के लिए मना करता है। बट तभी वो बोलता है कि उसको ये सब करना पड़ेगा और इतना सारा उसे खून चाहिए, वहां स्कूल में मिलना आसान भी है। और इस वजह से हम देखते हैं प्रिंसिपल को भी मार देता है और उसके कोई खतरनाक प्लान थे। और ये सारी चीजें जोजी देख लेती है और सीधा जाती है अपने डैड के पास में और उसको सब चीजों के बारे में इन्फॉर्म करती है। और ये देख के अलारिक बहुत बुरी तरह से टेंस्ड हो चुका है क्योंकि उसे मिस्टिक फॉल्स के मेन टाउन के अंदर जाना पड़ेगा और सारी सिचुएशन को सोल्व करके सारे सबूतों को मिटाना होगा। बट तभी हम देखते हैं वहां पर एक ड्रैगन उड़ते हुए दिखाई देता है उन्हें और वो एक ज़ॉम्बी ड्रैगन था। और ये देख के समझ जाते हैं कि इस बार प्रॉब्लम कोई छोटी मोटी नहीं है, बड़ी प्रॉब्लम है और सबको मिलके कुछ करना पड़ेगा। और अब वही हम देखते हैं अलीशा को जिसने पकड़ा हुआ था एमजी को, और हम देखते हैं उसका ब्लड लेती है और सीधा डाल देती है मेलवोर के अंदर। और यहाँ पर एमजी बार बार उसको रोकने की ट्राई कर रहा है बट वो मानने के लिए तैयार नहीं है और वो लास्ट ड्रॉप डाल देती है एमजी के ब्लड की, जहां पर उसने अपना ब्लड और पहले राफेल का ब्लड पहले से ऐड कर दिया था, मतलब WEREWOLF, WITCH और वैम्पायर तीनों का ब्लड अब मिल चुका है। और यहाँ पर जल्दी मौत होने वाली है एमजी की। जैसे यहाँ पर स्पेल स्टार्ट होता है यहाँ पर अलग अलग मॉन्स्टर निकलने स्टार्ट होंगे मेलेवोर से, और जितने ज्यादा मॉन्स्टर निकलेंगे उतनी जल्दी एमजी मरेगा। बट don't worry, इस बार एमजी मरने वाला नहीं है अलीशा के प्लान के हिसाब से, क्योंकि उसको नेक्रोमैंसर वापस जिंदा कर देगा और इस बार उसको ऐसा मैनिपुलेट करेगा कि वो अलीशा से प्यार करे। और हम देखते हैं एमजी बोलते हैं ये तो बेवकूफाना चीज है, तुम ये सब कर रही हो, इसमें कुछ अच्छा नहीं होगा। बट हम देखते हैं अलीशा इस प्लान में पहले से शामिल हो चुकी थी।
अब वहीं अब अलारिक देखते हैं कि अपनी टीम को लेके आ चुका था जो उसके स्टूडेंट्स थे और वो लड़ने के लिए तैयार हैं, बदला लेने के लिए तैयार हैं। और वहीं हम देखते हैं पहुंच चुके थे मिस्टिक फॉल्स के टिम्बर वुल्फ स्कूल के अंदर। और वहीं हम देखते हैं पुलिस बाहर तैनात थी क्योंकि अंदर से बच्चे बाहर नहीं आ पा रहे थे और कोई बड़ा इशू था। और हम देखते हैं अलारिक को तो पता है क्या इशू है। और वहीं हम देखते हैं कोप को पहले कंपेल करवा के रखा हुआ था इस सिचुएशन के लिए कि कोई भी गड़बड़ होगी तो वो उनका साथ देगी और उनकी बात सुनेगी अगर ये लाइफ और डेथ सिचुएशन है। और वहीं हम देखते हैं ये सब केलब ने किया था अलारिक के कहने पे बहुत पहले। और यहाँ पर हम देखते हैं कोप उनका साथ देने के लिए तैयार थी और वहीं पर कोप साफ कर देती है तुम्हें हथियार देने की जरूरत नहीं है, उसकी टीम के पास हथियार है। बट अलारिक साफ करता है ये हथियार उसके खुद की टीम के लिए है और अपने पुलिस को यहाँ से जाने के लिए कहो तब ज्यादा बेटर है। और हम देखते हो कोप बहुत ज्यादा टेंस थी कि ऐसे कौन से दुश्मन है जिससे उसकी टीम नहीं लड़ सकती है बल्कि इसके स्टूडेंट लड़ेंगे जो वहां पर पहुंच चुके थे। और तभी हम देखते हैं वहां से मॉन्स्टर निकलने लगते हैं और यहाँ पर स्फिंक्स भी था। और ये देख के समझ जाते हैं कि जितने भी मॉन्स्टर मेलावोर के हैं वो बाहर आने लग रहे हैं लड़ने के लिए। और वहां पर सारे स्टूडेंट को मारना शुरू करते हैं और यहाँ पर लड़ाई शुरू हो जाती है उन मॉन्स्टर्स और इन स्टूडेंट्स के बीच में। और वहीं हम देख पाते हैं होप और लैंडन को प्लान दिया गया था कि वो स्कूल के अंदर चुपचाप पीछे रास्ते से जाएं, क्योंकि लैंडन स्कूल में पहले पढ़ चुका है और यहाँ पर रह चुका है तो उसे रास्तों के बारे में ज्यादा पता होगा। और वहीं हम देखते हैं लैंडन उसको नीचे वाले रास्ते से ले जाने लगता है, बट तभी होप उसे अंदर जाने के लिए मना करती है और बोलती है तुम इंसान हो, मुझे पता है तुम्हें बुरा लगेगा बट थिंग is तुम्हारी सेफ्टी भी जरूरी है और प्लीज मुझे जाने दो। और वहीं हम देखते हैं होप को वहां पर जाने देता है बट होप जा नहीं पाती है क्योंकि वहां पर बैरियर स्पेल पहले से लगा के रखा हुआ था। और वहीं हम देखते हैं लैंडन चला जाता है क्योंकि वो एक ह्यूमन है। और वहीं पर हम देखते हैं इस बात की होप को बहुत ज्यादा टेंशन थी, बट तभी होप को साफ कर देता है लैंडन कि वो जाएगा उस डार्क ऑब्जेक्ट जिसकी वजह से बाउंड्री बन रही है उसको तोड़ेगा और वापस आ जाएगा और लड़ाई में शामिल नहीं होगा क्योंकि वो जानता है होप उसकी चिंता करती है। और हम देखते हैं होप इस बात को सुनने के बाद उसे अंदर भी जाने देती है, बट वो बहुत ज्यादा टेंस थी कि लैंडन को अब कुछ हो गया तो उसे वापस कभी नहीं पा पाएगी क्योंकि वो एक इंसान के रूप में है इस टाइम पे और वो बहुत जल्दी मर सकता है। और अब हम देखते हैं लैंडन पहुंचता है अंदर ढूंढते हुए और उसको कैंडल दिख जाती है जिसकी वजह से बैरियर स्पेल बना हुआ था। और हम देखते हैं जैसे उसे बुझाने जाता है तभी वहां पर वो देख पाता है नेक्रोमेंसर को, जो उसे ये सब करने के लिए रोकता है और बोलता है तुम इसमें कुछ नहीं कर सकते हो। बट तभी लैंडन साफ कर देता है होप तो जरूर कर सकती है और तेरी बैंड भी बजा सकती है। बट नेक्रोमेंसर मानने के लिए तैयार ही नहीं था और बोलता है ये कोई बड़ी बात नहीं है, मैं आराम से जीत जाऊंगा और तुम्हें होप की चिंता नहीं अपनी चिंता करनी चाहिए, मिलो अपने डैड से। और वहीं हम देखते हैं पीछे मैलेवोर खड़ा था, बट इस बार उसके सर पे मैलेवोर का सिंबल नहीं था बल्कि ओमेगा का सिंबल बना हुआ था जैसा नेक्रोमेंसर ने बनाया था। मतलब अब ये वाला मैलावोर नेक्रोमेंसर कंट्रोल करता है। और वहीं पर हम देखते हैं नेक्रोमेंसर उसके ऑर्डर देता है कि इस लैंडेंट को खत्म कर दो और वहां से चला जाता है। और हम देखते हैं लैंडेंट लड़ने का भी ट्राई करता है बट उसको एब्जॉर्ब करना स्टार्ट करता है उसी का डैड, बट वो बोलता है मुझे एब्जॉर्ब मत करो, मैं आपको बचा सकता हूँ और इन सब चीजों से निकाल सकता हूँ। और वहीं हम देखते हैं किसी ना किसी तरह मैलावोर अपने आप पे वापस काबू पाता है, रुकता है और वहीं पर हम देखते हैं साफ कर देता है लैंडेंट कि अगर उसे कुछ हुआ तो उसकी गर्लफ्रेंड छोड़ने नहीं वाली है उसे, और वैसे भी उसका ब्लड तुम्हारे लिए जहरीला है तो वो तुम्हें मार सकती है, और तुम अगर हमारी साइड हो जाओ तो ज्यादा बेटर है और हम मिलके नेक्रोमेंसर को हरा सकते हैं। और वैसे भी उसने तो आपको काबू में कर लिया है, बट हर चीज का लूप होल होता है, हर मैजिक का लूप होल होता है। होप हमेशा बोलती है कहीं ना कहीं तरीके से आपको बचाया जा सकता है, जैसे कि आप मेरी बॉडी ले सकते हो, वैसे भी आपने मुझे वेसल की तरह तैयार किया था तो आप मेरी बॉडी को ले लो क्योंकि मेरे सर पे वैसा सिंबल नहीं है जैसा आपके है, तो गुलाम वो बॉडी है ना कि मैं, तो अगर चाहो तो आप मेरा साथ दे सकते हो नेक्रोमेंसर को हराने में। और वही हम देखते हैं डील रख देते हैं सामने मैलावोर के और उसको अपना डैड बताता है। और वही हम देखते हैं इस मोमेंट पे जहां पर लिजी जोजी को समझाती है कि किसी तरह वो अपना मैजिक वापस ले ले क्योंकि रियल लड़ाई होने वाली है और उनको अपनी फैमिली और सब दोस्तों का साथ देना पड़ेगा और वो अकेले बिल्कुल भी पावरफुल नहीं है जब तक वो दोनों साथ में नहीं है तो। और वहीं पर हम देखते हैं इस मामले में जोजी उसका साथ देती है और ढूंढते हुए पहुंच जाते हैं वहीं पर जहां पर एमजी को छुपा के रखा हुआ था अलीशा ने। और वहीं हम देखते हैं अलीशा बात करने लगती है एमजी से, बट एमजी उसको इग्नोर करने का ट्राई करता है क्योंकि उसने इतना सब बेकार तो पहले ही कर दिया है। बट हम देखते हैं अलीशा अपनी स्टोरी बताती है कि वो अपने माँ बाप से प्यार करती थी ना उसके पेरेंट्स उसे हेट करते थे जैसा सब लोग सोचते हैं, बट उनने उनको एक्सेप्ट भी कर लिया था एज अ विच, बट उसका मैजिक आउट ऑफ कंट्रोल हो गया, उन सब की मौत हो गई जो बिल्कुल भी नहीं चाहती थी। वो अपने माँ बाप से प्यार करती थी और ना कि तुम्हारे पेरेंट्स की तरह एमजी जो तुमसे नफरत करते हैं और तुम्हारी केयर भी नहीं करते हैं। मेरे पेरेंट्स मेरी केयर करते थे। और हम देखते हैं इस मोमेंट पे वहां पर पहुंच चुकी थी लिजी और जोजी उसे बेहोश करती हैं और एमजी को वहां से छुड़वाने का ट्राई करती हैं, बट वहां पर एमजी की हालत खराब होने लग रही थी क्योंकि वहां से मॉन्स्टर निकलने लग रहे हैं और यहाँ पर एमजी मरने वाला है। और फिर हम देख पाते हैं कि जोजी आने के बाद सोचती है कि किस तरह रोका जाए और एमजी की जान को बचाया जाए, बट एमजी साफ करता है ये होना भी इम्पॉसिबल है, बट एक ही तरीका है, उसमें हेल्प लेनी पड़ेगी अलीशा की। और हम देख पाते हैं कि इसके लिए लिजी बिल्कुल भी एग्री नहीं करती है, बट एमजी साफ कर देता है कि यही हमारा लास्ट चांस है, अगर हमको हेल्प चाहिए तो अलीशा को वापस बेहोश से उठाना पड़ेगा। और अब वही हम अगले सीन में देखते हैं होप को जो नीचे वेट करने लग रही थी बेसमेंट में, और तभी हम देखते हैं वहां पर स्कूल के बच्चे भागते हुए आने लगते हैं और वहां पर Ethan भी उनमें से एक था जो कोप का बेटा है। और हम देखते हैं Ethan से पूछने लगते हैं कि तुमने लैंडेंट को कहीं देखा, और तभी वो साफ कर देता है हाँ उसने देखा, और यहाँ तक कि सब लोग सेफ उसी की वजह से हैं और अब यहाँ से भागने लग रहे हैं। और लैंडेंट सीधा फुटबॉल फील्ड की तरफ जा रहा था और हम देखते हैं ये देखते हुए भागने लगते हैं सीधा बाहर की तरफ होप। और वहीं पर हम देखते हैं नेक्रोमेंसर को फील्ड के अंदर, जहां पर उसने कई सारे बच्चों को मार रखा था, और बोलता है जितना ज्यादा ब्लड होगा उतने ज्यादा मॉन्स्टर वापस आ पाएंगे। और वहीं पर हम देखते हैं लैंडेंट आने लगता है और पता चलता है ये लैंडेंट नहीं है बल्कि मेलेवोर के साथ जुड़ के बना हुआ है, और एक ही मुक्के में गुर्दे छील देता है ये नेक्रोमेंसर के। और नेक्रोमेंसर के जितने भी मॉन्स्टर थे उन सबको सेल्वाटोर स्कूल के स्टूडेंट ने हरा दिया था। और हम देखते हैं जैसे ही सारे मॉन्स्टर मरते हैं वो एकदम गायब होने लगते हैं और पूरी तरफ रोशनी छा जाती है, जिसकी वजह से सबको दिखना बंद हो जाता है एक सेकंड के लिए। और ये देख के सब लोग टेंशन होने लगते हैं कि ये कैसे हो सकता है। और वहीं पर हम देखते हैं अब नेक्रोमेंसर को लगभग मारने वाला था लैंडेंट, जिसके अंदर मेलेवोर है। और हम देखते हैं नेक्रोमेंसर मंगा लेता है अपने ड्रैगन को, और हम देखते हैं वो ज़ोंबी ड्रैगन आग उगलता है और यहाँ पर लैंडेंट को राख बना देता है एक ही झटके में, और इस मोमेंट में फरार हो जाता है नेक्रोमेंसर वहां से, क्योंकि उसे पता है कि वो मेलेवोर से नहीं जीत सकता है। और मेलेवोर ने एक लूप और ढूंढ लिया है लैंडेंट की बॉडी को लेने के बाद। और हम देखते हैं वहां से भागने लगता है और यहाँ पर लैंडेंट की मौत हो रही थी। और हम देखते हैं तब तक वहां पर होप पहुंचती है, उसे जैसे ही टच करती है वो बिल्कुल मिट्टी बन के गिर जाता है। और ये देख के होप की सारी उम्मीदें टूट जाती है और वो बहुत ज्यादा सैड हो चुकी थी, क्योंकि उसका लैंडेंट अब खत्म हो चुका है और अब उसकी दुनिया में कुछ बचा ही नहीं है। और ये देखते हुए रोने लगती है। बट तभी हम देखते हैं वहां पर पहुंच चुका था नेक्रोमेंसर और बोलता है अब तो ये होना ही था, मेरे से दुश्मनी इतनी भारी पड़नी थी। और तभी हम देखते हैं अब आता है होप को गुस्सा और तभी उसकी गर्दन काट देती है और बोलती है मुझे पता है तुम जान से नहीं मारे जा सकते हो, बट तुम्हारे सर को ऐसी जगह छुपाऊंगी तुम जिंदगी में नहीं ढूंढ पाओगे। और वही हम देखते हैं उसका सर काट के अलग रख देती है। और वही हम देखते हैं अलारिक को, जो पूरे स्कूल में मॉन्स्टर ढूंढने का ट्राई करता है, क्योंकि बहुत सारे थे वहां पर, बट वहां पर अब उनका नामो निशान नहीं है। और ये सोचते हुए अलारिक टेंस होने लगता है कि ऐसा कैसे हो सकता है, अभी तो इसी इतने सारे मॉन्स्टर थे, उनकी लाशें थी, वो एकदम गायब कैसे हो सकती हैं और वो रोशनी कैसी थी। और ये सोचते हुए टेंशन होने लगता है। और वहीं पर कॉप बोलती है कि आप नॉर्मल लोगों को कैसे एक्सप्लेन करोगे यहाँ पर क्या हुआ, मॉन्स्टर आए और गायब भी हो गए। और ये कहने के बाद बोलता है नहीं, लगता है कि वो किसी और डायमेंशन में चले गए हैं, जैसे कोई प्रिजन वर्ल्ड। और ये सोचते हुए सोचने लगता है कि हाँ, किसी ने प्रिजन वर्ल्ड क्रिएट किया है राइट now, तभी वो रोशनी आई थी इतनी तेज, जिसकी वजह से जितने भी मॉन्स्टर थे उस प्रिजन वर्ल्ड के अंदर जा चुके हैं। और यहाँ पर होप और लेनेंट भी गायब है, मतलब वो भी शायद प्रिजन वर्ल्ड के अंदर ही है। और यहाँ पर हम देखते हैं होप के पास में एकदम लेनेंट वापस जिंदा होके आ जाता है। और ये देख के होप बोलती है ऐसा कैसे हो सकता है तुम जिंदा हो और प्रूव करो कि तुम जिंदा मेरे ही लेनेंट हो। और वहीं हम देखते हैं लेनेंट उसे किस करने लगता है और पता चलता है कि हाँ ये रियल लैंडेंट है। ये सब होने से पहले वो प्रिजन वर्ल्ड के अंदर आ चुके थे और जैसे वो प्रिजन वर्ल्ड के अंदर आए हैं वो वापस जिंदा भी हो सकते हैं और वो मरने वाले नहीं है प्रिजन वर्ल्ड के अंदर, जैसे काई नहीं मर सकता था अपने प्रिजन वर्ल्ड के अंदर। और हम देखते हैं।
ये सब सोच के बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा है नेक्रोमेंसर को और वो चिल्लाने लग रहा है कि ये शायद किसने किया ये बेवकूफी भरा काम, मुझे लगता है वो विच ने किया होगा। और हम देखते हैं इस मोमेंट पे लैंड बोलता है अच्छा ये अलीशा चैन की बात कर रहा है, उस पर तो किसी को भी यकीन नहीं है, इस बेवकूफ ने क्यों यकीन कर लिया उस पर, वो किसी की भी साइड ले सकती है। और ये सोचते हुए होप भी हंसने लगती है और बोलती है उसी ने हमारी जान बचाई है इस मोमेंट पे तो। और ये सोचते हुए दोनों बहुत ज्यादा खुश थे और यहाँ पर बहुत ज्यादा गुस्सा आने लग रहा है नेक्रोमेंसर को। बट तभी लैंडर उसका सर पकड़ता है और फुटबॉल की तरह किक मार के दूर फेंक देता है, जिससे कि उनको यहाँ से भागने का टाइम मिले, क्योंकि वो इस प्रिजन वर्ल्ड से भाग सकते हैं मेलावोर को यूज करते हुए, क्योंकि मेलावोर एक पिट है जिसके अंदर ह्यूमन, वैम्पायर, वुल्फ या विचेस जाएंगी तो वो उगल देगा अपने आप, बट अगर कोई और मॉन्स्टर जाएगा तो उसको एब्जॉर्ब कर लेगा। और अब हम देखते हैं अलीशा चैन को, जिस मोमेंट पे वो जेमिनाई ट्विंस के पास थी जो लिजी और जोजी है, और वो तीनों मिलकर स्पेल करने लग रही थी प्रिजन वर्ल्ड को कंप्लीट करने का। और हम देखते हैं ये देख के एमजी बोलते हैं मेरे हिसाब से स्पेल पूरा हो चुका होगा क्योंकि मैं बेटर फील कर रहा हूँ और अब मेरी तबीयत खराब नहीं है। और ये देख के अलीशा चैन बहुत ज्यादा खुश थी। और वहीं पर हम देखते हैं जोसी भी उसको thank you बोलती है, बट लिजी thank you ना बोलते वहां से जाने लगती है और यहाँ पर ग्रुप हग करने का ट्राई करता है एमजी, क्योंकि उसकी जान बच चुकी है, उनने सब लोगों की जान बचा ली है, मेलवोर से बच चुके हैं और यहाँ तक कि उनने नेक्रोमेंसर से भी छुटकारा पा लिया एक तरीके से। और ये सोचते सब लोग खुश थे। और वहीं पर हम देखते हैं उस प्रिजन वर्ल्ड के अंदर जहां पर अपना सर ढूंढ के वापस जोड़ लिया था नेक्रोमेंसर ने, और वहां पर ढूंढने लगता है यहाँ से बाहर निकलने का तरीका, क्योंकि उसे पता नहीं यहाँ पर क्या हो रहा है, उसे नहीं पता कि प्रिजन वर्ल्ड है। बट तभी वहां पर हम देखते हैं आ चुका था मेलवोर। हम देखते हैं मेलवोर की तरफ देखता है और बोलता है मेरा सिंबल नहीं है। और ये देखने के बाद मेलवोर उसको मारने के लिए भागता है और यहाँ पर दौड़ के भागने लगता है, बहुत तेजी से दूर जाने का ट्राई करता है मेलवोर से। और यहाँ पर नेक्रोमेंसर की पुंगी पक्का बजने वाली है, क्योंकि प्रिजन वर्ल्ड में उनको दोनों को छोड़ के कोई और रहने नहीं वाला है। क्योंकि इस मोमेंट पे हम देख पाते हैं आ चुकी थी होप और लैंडेंट उसी पिट के पास में जो उनके सेमेट्री के पास था, जहां से वो रियल वर्ल्ड में जाने वाले हैं। हम देख पाते हैं कि इस मोमेंट पे लैंड को यकीन नहीं है कि वो बच पाएंगे क्या नहीं, बट तभी होप कर देते हैं कि उनको रिस्क तो लेना पड़ेगा ऐसे निकलने का। वो पहले ऐसा कर चुकी है तो उसे पता है कि वो तो निकल जाएगी, अगर उसके साथ रहेगा तो शायद वो भी उसके साथ निकल जाए। और ऊपर से लैंडेंट ह्यूमन है ना, ह्यूमन तो आराम से निकल ही जाएगा। ह्यूमन, वेयरवुल्फ, विच और वैम्पायर मेलवोर के लिए एक पॉइजन की तरह है, वो हमको अपने आप ही बाहर निकाल देंगे। हम देखते हैं ये सुनने के बाद दोनों एक दूसरे को कस के पकड़ लेते हैं और मेलवोर पिट के अंदर चले जाते हैं और वहां पर वो किस कर रहे थे। और हम देखते हैं वो बहुत ज्यादा रोमांटिक मूड में है, उनकी एक साल कंप्लीट हुआ रिलेशनशिप को और वो अब रियल वर्ल्ड में आने वाले हैं। और वही हम देखते हैं अब रियल वर्ल्ड में आने के बाद होप उठती है और उसको टेंशन थी शायद लैंडन अपनी सारी याददाश्त खो बैठे, बट लैंडन को सब कुछ याद था और बोलता है पता नहीं कैसे हुआ, शायद मैं मेलवोर से ज्वाइन हो चुका था एक मोमेंट के लिए, इस वजह से हुआ है, मुझे नहीं पता इसके बारे में। और ये कहने के बाद उसको बोलता है कि यार मैं तुम्हारे लिए जो प्लान करके रखा था शायद वैसी हमारी फर्स्ट एनिवर्सरी ना हो, बट मैं ट्राई करूंगा सबसे अच्छा करने का। बट हम देखते हैं होप बोलते हैं कुछ अच्छा करने की जरूरत नहीं है, और वो दोनों किस करने लगते हैं और यहीं पर वो अपना टाइम बिताने वाले थे इस सेमेट्री के अंदर ही। और वहीं हम देखते हैं वो बहुत ज़्यादा इंटीमेट होने लग रहे थे। और अब वहीं हम देख पाते हैं कि कोप को सारी सच्चाई पता चल चुकी है और यहाँ पर वो बताते हैं कि अलारिक उसको चाहे तो ये सारी इन्फॉर्मेशन के साथ छोड़ सकता है, वो किसी को नहीं बताएगी। बट हम देखते हैं अलारिक को अभी भी डाउट है कि उसको ये बात उस पर यकीन करना चाहिए या नहीं। और वही हम देखते हैं वो कोप अभी भी थी अलारिक के साथ में और उसको अब सच्चाई पता चल चुकी है। और वहीं पर वो बोलते हैं कि उससे कुछ छुपाने की जरूरत नहीं है, बट अब अलारिक की मर्जी है, उसे कंपेल करके भुलवा भी सकता है, बट वो चाहती है ये सब रिमेंबर करना मिस्टिक फॉल के बारे में। और अलारिक साफ करता है कि टाउन उन मॉन्स्टर्स के लिए भी घर है, हर कोई मॉन्स्टर नहीं होता है। और ये कहने के बाद हम देखते हैं वहां पर केलब आ चुका था मेमोरी मिटाने के लिए, बट अलारिक उसको बोलता है कि इसकी सारी मेमोरी वापस कर दो और मैं चाहता हूँ इसको सब कुछ याद रहे। और ये देख के कोप को थोड़ा शौक होता है, बट वो बिलीव करती है अलारिक पे। और वहीं पर हम देखते हैं इस मोमेंट पे एमजी मिलता है अलीशा चैन से और वहां पर वो बोल देता है I am sorry misbehave करने के लिए, मुझे तुम्हारे साथ बहुत अच्छे से बिहेव करना था और मुझे जिस तरह लिजी ट्रीट करती है मैं तुम्हें वैसा ट्रीट कर रहा था और वो मुझे नहीं करना चाहिए था, I am sorry. और वो दोस्त से कुछ ज्यादा हो जाते हैं और किस करने लगते हैं। और यही लिजी ये देख के बहुत ज्यादा जेलस फील करती है कि वो कहीं ना कहीं अब एमजी को पसंद करने लगी थी। और वही हम देखते हैं अपनी बहन के पास पहुंच जाती है, जहां पर उसकी बहन चाहती है कि वो मिस्टिक फॉल्स के स्कूल में चली जाए और यहाँ पर सुपर नेचुरल के बीच में ना रहे, क्योंकि वो नॉर्मल फील करना चाहती है। और हम देखते हैं इस मोमेंट पे लिजी कुछ भी नहीं कहती है और यहाँ पर उसको दुख था, जिसको पसंद करने लगी थी वो भी दूर जा रहा है और उसकी बहन भी उससे थोड़ा दूर जाना चाहती है। और ये देखते हुए लिजी सैड हो रही थी। और वही हम देखते हैं लास्ट सीन में जहां पर बहुत ही ज्यादा इंटीमेट हो चुके थे होप और लैंडन, बट हम देखते हैं तभी लैंडन की तबीयत सी खराब होती है, वो टार की उल्टी करने लगता है और हम देखते हैं वही ब्लैक सब्सटेंस जिससे मेलवोर बना था। और हम देखते हैं लैंडन पूरी तरह से उसी लिक्विड में बदल जाता है और गलने लगती है उसके हर बॉडी पार्ट। और ये देख के होप को समझ नहीं आ रहा है वो क्या करे। और हम देखते हैं जैसा मेलोवोर था उसी तरीके का ब्लैक कलर का सब्सटेंस बन के रह जाता है लैंडेंट, और शायद यहाँ पर लैंडेंट की मौत हो चुकी है। तो गाइस शायद लैंडेंट मर चुका है, अब आगे होगा क्या देखते हैं अगले एपिसोड में। तब तक के लिए take care, bye bye, sayonara and tata. और प्लीज गाइस लाइक कर दिया करो वीडियो को, जिससे मैं आपके लिए और अमेजिंग सीरीज लाऊं।